दोस्तो आपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नहीं बिजनिस आइडियाज और नहीं जैनकारी के वाला के लिए दोस्तो आप लोगोंने किसी भी चीज को वाल या वूट से अटेच करने के लिए कील यानि की नेल का इस्तमाल किया ही होगा तो आपने कभी सूचा है नेल को कैसे बनाया जाता है तो चलिए सुरू करते हैं नेल बनाने माले फैक्टरी का अन्बॉक्सिंग दोस्तों आपने अलग-अलग टाइप की और अलग-अलग मटरियल की नेल यूज की होगी और इस फेक्टर में नेल बनाने के लिए कारबन स्टिल का इस्तिल का इस्तिमाल किया जाता है और उसके लिए अलग-अलग टाइब के मटरियल जैसे की SS और MS भी यूज़ गिये जाते हैं अब नेल बनाने की प्रोसेस टार्ट होती है बड़े से ड्रम पे लपेटे हुए स्टील के वायर से इस टील के वायर को अटोमेटिक मसिन में डाला जाता है और दोस्तों इस मसिन में में दो प्रोसेस होती है सबसे पहले दो कटर की मदर से वायर को कट किया जाता है और नुकिला सेफ दिया जाता है और प्रिस की मदर से नेल का हेड बनाया जाता है और ये पूरी प्रोसेस बहुत ही स्पीडली होती है और ये मसीन में एक मिनिट में करीब 200 नेल तयार हो जाती है जाती है जाती है अब बार ये नेल को पॉलिस करने की उसके लिए नेल को स्पेशियल सेंट के ड्रम में डाला जाता है और उस ड्रम को रोटेट किया जाता है आफ्टर पॉलिसिंग नेल रेडी है यूज होने के लिए और दोस्तो इस फेक्टरी में एक साल में करीब 25 मिलियन तयार की जाती है और उसके लिए 10,000 टन मेटल का रोव मटरियल यूज किया जाता है अब आप अपने घर में नेल करेंगे तो आपको पता होगा कि ये नेल कैसे बनाये गई है दोस्तो हम त्यार माल को जूट के बोरे में पैक करवा कर बज़ार में सेल कर सकते हैं कीले नुकीली होती है इसलिए प्लास्टिक के बैक के फटने का डर रहता है हम चाहें तो एक किलो पांच किलो और दस किलो के पैकेट भी बना सकते हैं दोस्तो वायर नेल का बिजने सुरू करने के लिए टोटल खर्चा साथ से आठ लाग रुपे के आसपास आता है जिसमें आपकी चार से पांच लाग रुपे की मसीन की प्राइस होती है उसके बाद रौ मेटरियल, पैकिंग मेटरियल, लेवर कॉस्ट, ट्रांस्पोटेशन और अन्य बाकी सारे खर्चे हैं चलिए अब इसके प्राफिट को समझते हैं इसमें टोटल प्रोडक्शन कोस्ट 32-35 रुपे के आसपास आता है रौ मेटरियल और बाकी खर्चे के साथ और ये तैयार माल बजार में 40-45 रुपे के हिसाब से बिखता है जिसमें हमारा एक केजी पे प्राफिट 13-15 रुपे के आसपास आ रहा है अगर हमारी मसीन एक दिन में 500 किलो से 600 किलो का प्रोडक्शन करती है तो पूरे महीने में ये 500 कहीं साब से 15,000 किलो का प्रोडक्शन करेगी जिसकी टोटल वैलू 6,75,000 के आसपास आएगी जिसमें प्रोडक्शन कोस्ट और रौ मेटरियल 4,80,000 का है उसके अलावा पैकिंग, कॉस्ट, ट्रांस्पोटेशन और बाकी खर्चे जब निकालने के बाद भी हमारा टोटल प्रोफिट एक महीने का एक लास आता है दोस्तो सुरुवात में हमें थोड़ी मुश्किले हो सकती हैं अपने तयार माल को मार्केट में बेचने में तो हम थोड़ा प्राइस कम करके भी बेच सकते हैं बट एक बार मार्केट पकड़ लेने के बाद हमारे प्रोड़क्ट की डिमान बढ़ती जाएगी फिर हम भाएंगे प्राइस पे भी बेच पाएंगे हम अपने तियार माल को तीन तरीके से बेश सकते हैं पहला तो सॉप्ट तो सॉप्ट यानि हमें हर दुकान पे जाके अपने माल का सैंपल देना होगा और फिर उन से ओर्डर लेना होगा या फिर हम direct distributor के जरिये भी अपने टियार माल को बजार में बेख सकते हैं जिसके अंदर काफी सारी दुकाने होती हैं या फिर दोस्तो हम online भी अपने product को बेख सकते हैं और अपने तियार माल को बेख सकते हैं तो दोस्तो इस video में इतना ही वीडियो को लास तक देखने के लिए धन्य बात उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो जुरूर पसंद आई होगी और अगर आपका कोई सवाल या सुजा हो तो आप हमें कॉमेंट के जरीए दे सकते वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेयर करना ना भूले और चैनल को सबस्क्राइब कर लें ताकि हमारी हर नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास